Hello friends, welcome back to my channel Charu stitch creation. So friends, इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सेम फैब्रिक की इस तरह से पट्टियाँ कट करके रखी हुई हैं। इस तरह की पट्टियाँ मैंने लगभग तीन चार कट करके रख ली हैं और यहाँ पे मैंने बुकरम यूज़ किया है। तो यहाँ पे मैंने लिया है पेस्टिंग बुकरम, ढाई इंच चौड़ाई है और मोहरी के अकॉर्डिंग मैंने इसकी लेंथ रखी है। तो यहाँ पे जो मैंने ये वाली पट्टी ली है इसकी चौड़ाई भी लगभग डेढ़ इंच है, इसे आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो यहाँ पे अब मैंने ली है इस तरह की triangle लेस। तो इस लेस को हमें पहले इस पट्टी के ऊपर स्टिच करना है साइड पे। तो यहाँ पे आप देखिए इस तरह से साइड पे मैं इसे स्टिच करूंगी, इसके सेंटर पे ही हमें स्टिच लगानी है और इस लेस को हमें इसे पलट कर रखना है, यानी उल्टा रखना है इसके ऊपर। और यहाँ पे इस तरह से स्टिच करने के बाद इसे इस तरह से फोल्ड कर लेना है और अच्छी तरह से हाथ से सेट कर लीजिए, या फिर प्रेस भी लगा सकते हैं या स्टिच भी कर सकते हैं, टॉप स्टिच भी कर सकते हैं। तो अब हमें इस इसे रखना है बुकरम के ऊपर। यहाँ पे मैं पेपर के ऊपर नहीं रख रही हूँ, बुकरम के ऊपर ही इसे डायरेक्ट मैं रख रही हूँ। तो इस तरह से हमें इसे तिरछा रखना है, क्योंकि जो हम डिजाइन बना रहे हैं उसमें हमारी जो ये पट्टी है वो तिरछी आएगी। तो इस तरह से हमें इसे तिरछा करना है और यहाँ पे ये वाले फैब्रिक को हमें कट कर लेना है। तो इसे हमने कट कर लिया। अब इधर की साइड से हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा पे कट करना है, यानी कि हाफ इंच छोड़ते हुए कट करना है। और फिर हमें फिर से एक लेस को ऊपर की तरफ फिर से इसे रख लेना है और इस लेस को भी हमें ऊपर की तरफ भी हाफ इंच छोड़ना है एक्स्ट्रा। तो यहाँ पे आप देखिए इस तरह से हमें दोनों ही साइड को इस दोनों ही साइड पे इसे हाफ इंच एक्स्ट्रा छोड़ना है। तो इधर की साइड से भी मैंने हाफ इंच एक्स्ट्रा पे कट किया हुआ है, आप देख सकते हैं। दोनों ही साइड पे हाफ इंच रखना है दबाव के लिए, क्योंकि हमारे जो ऊपर की तरफ भी एक तरफ पट्टी फोल्ड होगी और मतलब से हम फोल्ड कर लेंगे और दूसरी तरफ हमारी स्टिच आ जाएगी, इसलिए। तो इसी तरह से हमें एक के बाद एक लेसेस को अटैच करते जाना है और कट करते जाना है।
और यहाँ पे हमारी जो पट्टियाँ कुछ इस तरह से अटैच हो चुकी हैं। अब हम इसकी साइड से इस तरह से वेस्ट कपड़े की कटिंग कर लेंगे और ऊपर की तरफ से भी इसे अच्छी तरह से सीधा कर लेंगे। पूरा कट नहीं करेंगे, इसे हाफ इंच इसमें रखेंगे, पर अच्छी तरह से फिनिशिंग से इसे कट कर लेंगे। और अब यहाँ पे हमें एक साइड के कपड़े को इस तरह से फोल्ड करके ऊपर की तरफ स्टिच लगा लेनी है। तो यहाँ पे आप देखिए इस तरह से हमें हमने इसे स्टिच कर लिया है। अब इस तरह से स्टिच करने के बाद आप इसे अपनी sleeves की मोहरी पे या फिर सलवार की मोहरी पे डायरेक्ट ऊपर की तरफ इसे चढ़ा सकते हैं या फिर इसे लंबाई बढ़ाने के तरीके से भी इसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए मैं इसकी जो मैं सलवार में अपनी जो पट्टी लगाने वाली हूँ उसे बढ़ाकर लगाने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने पहले इसे इस तरह से पट्टी को रेडी कर लिया, उसके बाद अपनी जो डिजाइन है उसे रेडी कर लिया, उसके बाद नीचे की तरफ एक फैब्रिक जोड़कर इस तरह से इसे मैंने डबल कर लिया है। अब यहाँ पे इस तरह से मैंने यहाँ पे अपनी सलवार की मोहरी रखी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसमें प्लेट्स डाल दी हैं। अब हमें इसे इस तरह से अच्छी तरह से सेट करके रख लेना है। तो अब यहाँ पे आप देखिए जो नीचे की तरफ फैब्रिक मैंने लगाया था उसे मैं इस तरह से रखूंगी, उसके ऊपर अपनी जो सलवार है उसकी मोहरी को इस तरह से रख लूंगी और फिर इसके ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से सिलाई लगा ली है, आप देख सकते हैं हाफ इंच कप पे मैंने इस तरह से सिलाई लगा ली है। अब हम इसे पलट कर इसके ऊपर भी एक टॉप स्टिच लगा लें और उसके बाद हम इसे इस डिज़ाइन को जो है ऊपर की तरफ फोल्ड करेंगे। यहाँ पे आप देखिए मैंने कपड़े को सुलटा कर लिया है और इस डिज़ाइन को मैंने इस तरह से ऊपर की तरफ फोल्ड कर लिया है। तो ये हमारा फ्रंट साइड आ जाएगा, यानी कि जो राइट साइड है वो आ जाएगी। और इसके ऊपर फिर से हमें इस तरह से टॉप स्टिच लगा लेनी है। तो इस तरह से डिजाइन बनाने पर मैंने यहाँ पे जो सलवार बनाई है वो अफगानी सलवार है। तो मैंने अफगानी सलवार में ये डिजाइन बनाया है। तो इस डिजाइन को आप sleeves में भी लगा सकते हैं और सलवार के पहुंचों में भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से मेरा ये सलवार रेडी हुआ है। सो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें। और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। Thank you for watching.